नमस्कार साथियों, KeyFact में आप सभी का स्वागत है। उम्मीद करता हूं कि आप सभी लोग बेहतर होंगे। सभी सनातनी और राष्ट्रवादी भाई बहनों से अपील रहेगी कि चैनल को Subscribe करिएगा, वीडियो को Like करिएगा और अधिक से अधिक लोगों तक Share कर दीजिएगा। सभी को मेरा सुप्रभात, सभी को मेरी राम राम। राहुल गांधी को अब तक पप्पू समझा जाता था, लेकिन यह व्यक्ति कितना खतरनाक है। अगर Salahuddin Chaudhary जो बांग्लादेश के पत्रकार ने आरोप लगाया है राहुल गांधी के ऊपर, अगर वो सच है तो, और Salahuddin Chaudhary ने जो आरोप लगाया राहुल गांधी के ऊपर, उसको सच मान के ही चलना चाहिए, क्योंकि अब तक राहुल गांधी और कांग्रेस पार्टी की तरफ से इसका कोई खंडन नहीं आया है। जबकि एक ट्वीट कर देता है भारत के निवेशकों को लेकर के, भारत की कंपनियों को लेकर के हिंडनबर्ग, तो राहुल गांधी नाचते हैं, पूरा विपक्ष नाचता है। इस देश में जितने लोग बिजनेसमैन या जो छोटे-छोटे निवेशक हैं, शेयर मार्केट में अपना पैसा इन्वेस्ट कर रखे हैं, उनसे कितनी नफरत करता है कि वहां हिंडनबर्ग एक ट्वीट करेगा। वो हिंडनबर्ग जो america में बैन है किसी कंपनी के लिए प्रेडिक्शन देने के लिए, वो कुछ भी उलझलूल कहानी लेकर के आएगा, मोदी जवाब दें। ज्वाइंट पार्लियामेंट्री कमेटी बनाने की बात करते थे, रोज धरना प्रदर्शन उसके लिए होता था, लेकिन इतना बड़ा और इतना सीरियस एलिगेशन, पीठ में छुरा घोंपने वाला काम किया राहुल गांधी ने। राहुल गांधी ने इस पे कोई जवाब नहीं दिया। जवाब दे देते इस पे दो लाइन का कि नहीं नहीं भैया मैं नहीं मिला, मेरा इस तरीके का कोई नहीं है, ऐसा कंसर्न नहीं है, लेकिन बात में तो सच्चाई है। और Salahuddin Chaudhary ने कहा है कि मैं चैलेंज करता हूं, और Salahuddin Chaudhary ने तो अपना वीडियो, अपनी चीजें राहुल गांधी को टैग कर करके सोशल मीडिया पे लिखी है कि आप इसका खंडन करिए कि ये बात मेरी गलत है। जैसे इनको क्या लगता है ना कि ये आ, कुछ भी कर दें और इनसे कोई सवाल ना पूछे, इनसे कोई जवाब ना पूछे। इन लोगों को हमेशा भारत की फर्स्ट फैमिली वाला जो प्रिविलेज रहता है ना, वो बड़ा खतरनाक है इस देश के लिए। दूसरी बात, बांग्लादेश में तख्ता पलट हो गया, यह खबर उसी से लिंक करती है। और राहुल गांधी ने अब तक वहां पे जो माइनॉरिटी कम्युनिटी के साथ, हिंदुओं के साथ, चाहे ईसाइयों के साथ, चाहे बौद्धों के साथ कुछ भी हो रहा है, उसके ऊपर एकदम चुप्पी साध रखी है। अखिलेश चुप, राहुल गांधी चुप, सब चुप। जबकि राहुल गांधी के परिवार का जो रिश्ता है वो sheikh hasina से बहुत जबरदस्त है। आपको याद रखना होगा, भारत जब भी sheikh hasina आती है ऑफिशियल विजिट पे, तो नेहरू गांधी परिवार से मिलने जरूर जाती हैं और इस बार भी गई। अखबार वाले कहते क्या है, ये पीढ़ियों का रिश्ता है। आइए थोड़ा सा देखते हैं और इसको समझते हैं कितना गंभीर है इस देश के लिए। देखिए अखबार वाले सब एनबीटी जितने हैं, पीढ़ियों का रिश्ता मार मिल रहे हैं और sheikh hasina के पिता की तस्वीर रख करके पुरानी नई, मतलब हमेशा।
अभी तो रिसेंट में sheikh hasina आई थी भारत, प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी के वो सेरेमनी में, तब ये देखिए राहुल गांधी, प्रियंका गांधी, सोनिया गांधी और sheikh hasina के पिता की तस्वीर रख करके मिल रहे थे, गले मिल रहे थे। सरकार के ऑफिशियल्स भी मिल रहे थे, ऑफिशियल विजिट पे थी जब आई तो। लेकिन सवाल है कि ये पीठ में छुरा भोंकना नहीं है तो क्या है? देखिए ना, ये लोग ये काम बहुत वर्षों से करते आ रहे हैं, ये नया काम नहीं है। दिक्कत ये हो गई इन लोगों के साथ कि सोशल मीडिया जैसी ताकत आ गई जो इनकी चीजों को परत दर परत उधेड़ करके रख देती है। आप सोचिए कि Salahuddin Chaudhary का आज के पहले अगर सोशल मीडिया नहीं होता, एक लेख छप जाता, कहां लोगों को पता चलता उसके बारे में, किसने क्या कहा किसने क्या नहीं कहा। कभी कोई किताब उताब लिखता उसमें जिक्र कर देता, उसकी रीच भी कितनी थी। लेकिन ये तो सोशल मीडिया पे आ गया सारा। सबसे पहले Salahuddin Chaudhary ने आर भारत को दिया अपना इंटरव्यू, उसमें एक खुलासा किया और चैलेंज कर रहा है व्यक्ति। और अब तो कम से कम पांच सात भारतीय चैनलों पे बैठ करके ही बात कर रहा है। मैं तो चैलेंज कर रहा हूं राहुल गांधी को कि राहुल गांधी आकर के इस बात का खंडन करे, उसके बाद मैं सबूत दे दूंगा। लोग पूछ रहे हैं सबूत क्या है, तो कह रहा है कि आप खंडन कर दीजिए कि ये गलत है, उसके बाद मैं सबूत दे दूंगा सारे मीडिया हाउसेस। तो अब इनको ये डर है कि भैया अगर खंडन कर दिए तो Salahuddin Chaudhary तो सारे सबूत लेकर के बैठा है, वो दे देगा, फिर क्या बात होगी। अच्छा, राहुल गांधी विदेश जाते हैं, किसी को पता नहीं रहता है, america जाते हैं, किस तरीके के लोगों से मिलते हैं, सारा आर्टिकल, सारा फोटोग्राफ सब सोशल मीडिया पे, मीडिया पे, गूगल पे सब कुछ अवेलेबल है, कुछ कहने सुनने की जरूरत नहीं है। आप समझिए, ये खटाखट खटाखट आठ हजार पांच सौ, और जो कुछ हुआ म्यांमार में, जो कुछ हुआ pakistan में, जो कुछ हुआ बांग्लादेश में, इस दो हज़ार चौबीस के चुनाव में उसी चीज को दोहराने की साजिश थी और उसी साजिश के तहत इस देश में सारे आंदोलन हो रहे थे, चाहे सीए के आंदोलन थे, चाहे अन्य प्रोटेस्ट हो रहे थे। इसी तरीके का तो प्रोटेस्ट चल रहा था बांग्लादेश के अंदर। तो आइए देखते हैं कि शेख सलाह, Salahuddin Chaudhary ने क्या कहा। शेख सलाहुद्दीन तो एक आतंकी है। राहुल गांधी ने बांग्लादेश में तख्ता पलट की अपनी सहमति दी। बांग्लादेशी पत्रकार ने लगाया आरोप, कहा खालिदा जिया के बेटे ने लंदन में मुलाकात की। अब खालिदा जिया का बेटा कौन है? खालिदा जिया के बेटे का नाम है तारिक रहमान। देखिए पूरा वीडियो देखिएगा तभी ये पूरी चीजें समझ में आएंगी और ये समझना बहुत जरूरी है। तारिक रहमान है खालिदा जिया का बेटा, और वो तारिक रहमान है जिसके ऊपर आरोप लगा और फिर केस चला, फिर उसको सजा हुई। इसने sheikh hasina की एक रैली में sheikh hasina के ऊपर बम फेंकने की कॉन्स्पिरेसी में शामिल था।
2008 में ये बांग्लादेश छोड़ करके लंदन भागता है, लंदन में इसको पनाह मिल जाती है और 2018 में बांग्लादेश की सुप्रीम कोर्ट कहती है कि ये इसमें कन्विक्टेड है और इसको आजीवन कारावास हो जाता है। बांग्लादेश में जिसके ऊपर आतंकी धाराएं चलती हैं, बांग्लादेश में जो आजीवन कारावास का अभियुक्त है बांग्लादेश की सुप्रीम कोर्ट से, उससे राहुल गांधी क्या छोले भटूरे खाने गए थे, क्या करने गए थे भाई, यही बता दो। तो ये दोनों तरफ फंस रहे हैं ना, ये दोनों तरफ फंस रहे हैं। और उधर sheikh hasina से मिले, अरे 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 मतलब हम लोग तो कितना आपके परिवार से हमारा बहुत अच्छा रिश्ता है, ये पीठ में छुरा घोपना नहीं है तो क्या है। अच्छा फिर क्या क्या हुआ ये भी समझिए। भारत के प्रमुख विपक्षी दल कांग्रेस के नेता राहुल गांधी ने अपनी लंदन यात्रा के दौरान बांग्लादेश के कट्टरपंथी नेता खालिदा जिया के भगोड़े बेटे तारिक रहमान से मुलाकात की। खालिदा जिया के जेल में रहने के दौरान तारिक रहमान बांग्लादेश नेशनल पार्टी का कार्यवाहक अध्यक्ष बनाया गया था। सोचिए, वो कार्यवाहक अध्यक्ष है, सजा याफ्ता व्यक्ति जो लंदन में रह रहा है वो कार्यवाहक अध्यक्ष है बीपीएन पार्टी का। और यही बीपीएन वाले मिलकर के, यही jamat-e-islami वाले मिलकर के स्टूडेंट प्रोटेस्ट की आड़ में हिंदुओं को मार रहे हैं, sheikh hasina के पार्टी के नेता कार्यकर्ताओं को मार रहे हैं, सिखों को मार रहे हैं, बौद्धों को मार रहे हैं। लेकिन राहुल गांधी इस पे नहीं बोलता, आरोप लगा नहीं बोलेगा, हिंदुओं के लिए नहीं बोलेगा, कंग्रेचुलेट तो कर दिया। और जो अब, अब इस लिंक को और समझिएगा, मैंने पीछे पीछे एक वीडियो किया था, जो muhammad yunus बना है वहां का, जिसको नोबेल पुरस्कारी बताते हैं सब, उससे राहुल गांधी के 15-20 साल पुराने संबंध है। राहुल गांधी के साथ इंटरव्यू इंटरव्यू करता था वो। और ये वही व्यक्ति है जिसका लिंक अमर्त्य सेन से भी है, जो आजकल ममता बनर्जी की बड़ी तारीफ करते हैं। और यही वो व्यक्ति है जिसका लिंक जॉर्ज सोरस से भी है। और सोरस की फंडिंग का आरोप राहुल गांधी के ऊपर हमेशा लगा है, सदन के अंदर लगा है, सदन के बाहर लगा है, मीडिया में लगा है, और बीजेपी भी उठाती रही, हम लोग भी उठाते रहे। क्योंकि जॉर्ज सोरस ने कहा था कि नरेंद्र मोदी को हटाने के लिए मैं पानी की तरह पैसा बहा दूंगा। समझ रहे हैं, ये सब चल रहा है भैया, मतलब ये तो ऊंचे लेवल का खेल चल रहा है ना सब, हम लोग तो बहुत छोटे लेवल के हैं फिर इसके हिसाब से। अच्छा, ये हैं कौन व्यक्ति? सलाउद्दीन शोएब चौधरी, ये बांग्लादेश के समाचार पत्र ब्लिंच के संपादक हैं। 10 अगस्त 2024 को रिपब्लिक टीवी के शो में दावा किया। अब तो कई जगह उन्होंने यह भी कहा कि sheikh hasina सरकार को उखाड़ फेंकने के लिए अमेरिकी एजेंसी CIA और pakistan की खुफिया एजेंसी आईएसआई इस साजिश का हिस्सा है। जहां pakistan हो, जहां आईएसआई हो, वहां पे राहुल गांधी का क्या काम है? राहुल गांधी को बताना चाहिए कि नहीं नहीं नहीं, हालांकि pakistan से राहुल गांधी की विक्ट्री के लिए, जीत के लिए कितना कुछ कहा जा रहा था, वहां के नेता कितना बोल रहे थे राहुल गांधी प्रधानमंत्री बनना चाहिए। इस पे तो चुनाव के समय पे डिबेट भी हुई थी, प्रधानमंत्री ने भी इस बात को उठाया था कि भैया इनके सपोर्टर तो pakistan में भी हैं।
समझ रहे हैं? और ये लोग कहते हैं राहुल गांधी कितने इनोसेंट हैं, क्या गरीबों का आवाज उठाते हैं। कौन सी आवाज उठाया राहुल गांधी गरीबों की भी आज तक? उल जलूल सिर्फ आरोप लगाते हैं राहुल गांधी, आवाज तो उठाते हुए कभी नहीं देखा। खैर <clears throat> अब हुआ क्या, इसमें तालिबान का भी एंगल है, है ना। अब एक है सरदार आरपी सिंह, ये बीजेपी के स्पोक पर्सन है। अब ये भी पूछ रहे हैं कि भैया तख्ता पलट के लिए सहमति दी तो, तो क्या हिंदुओं के नरसंहार के लिए भी सहमति देकर के आए थे तारिक रहमानी से? और ये तारिक रहमान जो है, खालिदा जिया का जो बेटा है, ये पार्टी इतनी रेडिकल पार्टी है बांग्लादेश की, इतनी रेडिकल पार्टी है बांग्लादेश की, कहना नहीं। इन्हीं सब चीजों के बीच में एक कांड और हुआ बांग्लादेश में। जिन जजों ने तारिक रहमान को सजा दी थी 2018 में, पूरी सुप्रीम कोर्ट खत्म हो गई बांग्लादेश की। याद रखिएगा, लोग कहते हैं ना कि संविधान से देश चलता है, नहीं भैया, संविधान के मानने वालों से देश चलता है। इस बात को गांठ बांध के रोक रख ले। जो लोग संविधान को मानते हैं देश उन्हीं से चलता है, जो लोग संविधान को नहीं मानते उनसे देश नहीं चलता। सुप्रीम कोर्ट खत्म हो गई, पहुंच गए वहां पे दंगाई आतंकी, और उन्होंने कहा कि जल्दी इस्तीफा दो नहीं तो मार डालेंगे तुमको। और सुप्रीम कोर्ट के चीफ जस्टिस इस्तीफा देकर के कहे भैया जान बकस दो। उसके बाद और जजों ने इस्तीफा दे दिया। सबको कहा जा रहा है कि इस्तीफा दो जल्दी अगर जान बचाना चाहते तो। ये स्थिति है बांग्लादेश में। इसको भारत के अंदर कुछ तथाकथित खरिहर खैराती जो विदेशी फंडिंग से पलने वाले पत्रकार है अपने आप को कहते हैं, वो बताते हैं स्टूडेंट क्रांति है। स्टूडेंट क्रांति, चलो मान लेते हैं कि sheikh hasina से कोई प्रॉब्लम थी, sheikh hasina तो चली गई ना, तुम लोग जिसको चाहते थे वो तो बन गया ना प्रधानमंत्री वहां का, अब क्यों ये कत्लेआम मच रहा है? दूसरी बात कि सुप्रीम कोर्ट के जज को बंदूक की नोक पे इस्तीफा क्यों लिया जा रहा है उसका? ये स्टूडेंट प्रोटेस्ट है? बिल्कुल नहीं, ये आतंकी प्रोटेस्ट है, america फंडेड है। इसमें स्टूडेंट को आगे चेहरा किया गया कि ताकि दुनिया में बताया जा सके कि स्टूडेंट ऐसा कर रहे हैं, बताया जा सके कि स्टूडेंट ऐसा कर रहे हैं, इसके लिए। और जो तत्व इस तरीके के शामिल थे उनको सरकार में स्टूडेंट बना करके शामिल भी किया गया, इस बात को भी ध्यान रखिएगा। वो तो हिंदू दो दिन से प्रोटेस्ट कर दिए जबरदस्त बांग्लादेश में कि थोड़ा सा इन लोगों को अवकाश समझ में आ गई है कि नहीं भैया फिर रिटेलिएट होगा, रिटेलिएट होगा तो बहुत सारी चीजें होंगी। इसी बीच बहुत सारे एयरक्राफ्ट और खासकर जो जासूसी के लिए रॉ एयरक्राफ्ट यूज करती है, खबर आ रही है कि उसको भी तैनात कर दिया गया बांग्लादेश बॉर्डर पे। बहुत सारे मीडिया हाउसेज ने उसको कवर किया है। तो खेल गुरु चल रहा है, खेल में कोई कमी नहीं है और भारत खेलेगा। ये अभी मूड में आप समझ लीजिएगा इसको, मतलब ये ऐसे नहीं सब कुछ चल रहा है। अच्छा, फिर क्या हुआ थोड़ा सा और देख लेते हैं। इससे पहले वो क्लिप देख लेते हैं।
Uh, Congress leader Mr. Rahul Gandhi, he visited London and he had a secret meeting with Tarique Rahman, the acting chairperson of Bangladesh Nationalist Party. And he gave green signal to this what is happening in Bangladesh now, Taliban takeover of Bangladesh. Now, Hindus are being persecuted. They
ये सुन लिया होगा आप लोगों ने, अंग्रेजी में उन्होंने बोला, मैं हिंदी में बता ही चुका हूं। अब इसको देखते हैं कि ये वाला खेल कहां चल रहा है। 4 अगस्त 2024 को ऑप इंडिया में एक लेख लिखा था सलाहुद्दीन शोएब चौधरी ने, जिसमें उन्होंने बांग्लादेश में तख्ता पलट को लेकर के कई गंभीर मुद्दों का खुलासा किया था। उन्होंने कहा था कि sheikh hasina सरकार का तख्ता पलट के लिए छात्रों को आगे करने वाली खालिदा जिया की बीएनपी पार्टी आतंकी संगठन अलकायदा से जुड़ी हुई है। यह भारत का पत्रकार नहीं कह रहा है। आप सोचिए, जिस देश में प्रधानमंत्री को थ्रेड देश छोड़ के भागना पड़ा, जिस देश में सुप्रीम कोर्ट के जज से इस्तीफा ले लिया गया, उस देश में एक पत्रकार यह बात कह रहा है, उसी देश में बैठ के क्या कह रहा है? कह रहा है कि खालिदा जिया की पार्टी के संबंध अलकायदा से जुड़े हुए हैं और छात्रों को आगे करके इन्होंने ही तख्ता पलट करवाया है। ऊपर की एक बात और बताता हूं, भारतीय खुफिया एजेंसियों ने sheikh hasina को 6 महीने पहले कहा था कि आप जिसको सेना प्रमुख बना रही हैं, चूंकि जो सेना प्रमुख है बांग्लादेश का, वो खालिदा जिया के, sheikh hasina के चाचा की बेटी की शादी हुई है उससे, ठीक है, और sheikh hasina के चाचा जो थे वो सेना में हाईएस्ट पद पे सर्व किए हैं, उन्हीं की बेटी से शादी हुई है जो इस समय बांग्लादेश का वो होते हैं, रिश्तेदार हो गए sheikh hasina के। तो मना किया था कि ये जो आपका रिश्तेदार है ना, ये तख्ता पलट करवा सकता है, कर सकता है, ये ठीक व्यक्ति नहीं है, ये बहुत लोगों से मिला हुआ है। sheikh hasina को लगा कि रिश्तेदार है। आज देखिए, सब देखिए, जब मोहरे बिछाए जाते हैं ना किसी को घेरने के लिए, तो सारे चारों तरफ से मोहरे बिछाए जाते हैं। जैसे भारत में मोहरा बिछा बिछाया जा रहा था, संविधान बदल देंगे मोदी, आरक्षण खत्म कर देंगे मोदी, उबाल आए लोगों के बाद, जाति का जनगणना करेंगे, अरे उसको हिस्सेदारी नहीं मिले, अरे तो पत्रकारवा तुम्हारी जाति क्या है, ये पूछा जा रहा था। और अनुराग ठाकुर ने पलट के संसद में पूछ दिया कि जिसके जाति का पता नहीं वो सबकी जाति पूछ रहा है, तो अरे बेइज्जती कर दिया हमारा, हमारी जाति बता दे राहुल गांधी तुम्हारी जाति क्या है यार, क्या इसमें दिक्कत है। लेकिन नहीं, खैर आते हैं मेन मुद्दे पे। उन्होंने साफ लिखा था कि बीएनपी का कार्यवाहक अध्यक्ष तारिक रहमान इस्लामी आतंकी और सजायाफ्ता है, वह 2007 से बांग्लादेश से फरार है, ब्रिटेन में रह रहा है। उन्होंने कहा है कि तारिक रहमान ने हसीना सरकार के खिलाफ प्रोपोगंडा फैलाने के लिए डेविड वर्गमैन और जॉन डैनिलोचो जैसे पूर्व अमेरिकी राजनयिक को लगा रखा है।
जो पहले के america के फॉरेन सर्विस के लोग हैं उनको लगा रखा है। भैया लूटे तो बांग्लादेश है, माल पानी तो है ही, कोई दिक्कत है नहीं, america का साथ है, cia है ही, लंदन में हम बैठे हुए हैं, बाकी और लोगों से हमारे संबंध है ही, बगल में भारत बसता है, वहां के जो मोदी तो ये करेगा नहीं, तो वहां पे जो मुख्य विपक्षी पार्टी है राहुल गांधी, उनको बुला करके अपने कॉन्फिडेंस में ले लिया जाए कि हम लोग बांग्लादेश में करने जा रहे हैं, आपका समर्थन चाहिए। और राहुल गांधी सिर्फ बधाई देते हैं, राहुल गांधी वहां के हिंदुओं के बारे में, वहां के माइनॉरिटी के बारे में कुछ नहीं बोलते हैं। और हिंडनबर्ग अगर एक ट्वीट कर देता है तो लगते हैं लोग नाचने उस पे। राहुल गांधी वीडियो बना कुछ नहीं, बताइए इस सवाल का जवाब। अब यार तुमको शर्म नहीं आती तुम लोगों को? अभी सुप्रीम कोर्ट से सारा जवाब मिलने के बाद जब तुम लोगों को लग गया कि अडानी का तो कुछ कर नहीं पाए, तो सेबी के अधिकारी पे आरोप लगाने लगे हैं? इस पे जवाब तो दे दो, तो डायरेक्ट तुम्हारे ऊपर आरोप है, यही कह दो कम से कम कि नहीं नहीं हमारा हाथ नहीं है। खैर ये भी सारी चीजें हैं, इसने कब कब क्या क्या कहा था। अब मैं आपको बताता हूं कि इसके कई सारे मायने हैं। भारत में जो 240 सीटें आई ना बीजेपी की, हम लोग भी एनालिसिस में फेल हुए। उसके पीछे बहुत सारी ताकतें थी, बहुत सारी शक्तियां लगी हुई थी। ग्राउंड पे पूछा जाता है बहुत बार, हम मैं ग्राउंड पे लोगों से बात करता हूं तो लोग एक भी कहते हैं यार इस बार पैसा बहुत बंट रहा था। अब पैसा कहां से आ रहा था, कहां से बंट रहा था, कैसे बंट रहा था, ये तो भगवान जाने, कहते हैं लोग। लेकिन इस बात, दूसरी बात कि आप देखिए जितने राष्ट्रवादी यूट्यूबर हैं सबके रीच को सप्रेस कर दिया गया। जाहिर सी बात है कि यूट्यूब जो है वो america के कंट्रोल में है। दूसरी तरफ जो फेक खबर फैलाने वाले थे, जैसे जर्मनी में बैठकर ध्रुव राठी या यहाँ पे रवि संजू में जितने भी थे, इन लोगों की फेक खबर की रीच जो थी वो अचानक से बढ़ गई। राहुल गांधी की social media presence, social media reach बढ़ गई, बीजेपी की कम हो गई। भाई जो जहां प्रभाव डाल सकता है वहीं तो डालेगा ना। सोरस का फंड कहां खर्च हो रहा है इस बात का तो मतलब अंदाजा होना चाहिए ना। जरूरी थोड़ी ना कि हर चीज का एक एविडेंस आ जाए या प्रूफ आ जाए तभी समझ में आएगा। ये चीजें तो समझ में आ रही क्योंकि हम लोग प्रत्यक्षदर्शी हैं इस सब चीजों के। कम से कम जो मीडियम है, जो माध्यम है, खासकर ट्विटर, फेसबुक, यूट्यूब, इस पे तो हम लोगों को गणित थ्योरी समझ में आ रही थी। आप सोचिए, क्या इस पे राहुल गांधी जवाब देंगे? वो तो विदेश भाग गए, फिर से बैग वैग उठाए, कहें अरे हो गया अब जो होना है, अब चलते हैं हम विदेश। हिंडनबर्ग किराए पे ले रखा है ना हिंडनबर्ग को इन लोगों ने, राहुल गांधी ने। हिंडनबर्ग, ये यार अडानी वाला मुद्दा यार खराब हो गया और उसमें ये जांच हुई, सुप्रीम कोर्ट ने कहा सेबी पे आरोप लगा, सेबी पे आरोप लगा दो, क्योंकि शॉर्ट सेलिंग करनी है। हिंडनबर्ग आरोप लगाता है और आप वीडियो देख रहे हैं, उसके जस्ट एक डेढ़ घंटे बाद इंडियन मार्केट खुलेगी, क्या वो रिएक्ट करेगी वो देखने वाली बात है। लेकिन पहले से ही हिंडनबर्ग ने शॉर्ट सेलिंग करके रखा हुआ है और जितने शॉर्ट सेलर हैं इस देश में, जितने शॉर्ट सेलिंग को सपोर्ट करने वाले हैं, वो लगे हुआ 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 करने। तो आप सभी लोग जुड़े, होप ये वीडियो एनालिसिस फैक्ट्स पसंद आए होंगे आपको। वीडियो को शेयर कर दीजिएगा, सब्सक्राइब करिएगा चैनल को, सपोर्ट भी करते रहिएगा राष्ट्रवादी चैनल को। फोन पे पेटीएम का नंबर स्क्रीन पे दिया हुआ, आप इसके थ्रू कंट्रीब्यूट कर सकते हैं, सपोर्ट कर सकते हैं। आप जुड़े, बहुत बहुत धन्यवाद। जय हिंद, जय भारत, जय श्री राम।